वेरी गुड मॉर्निंग गाइस और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं भारतीय इतिहास के स्रोत पार्ट थ्री और इस सीरीज़ में हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नो प्रश्नोत्तरी जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं हमारे प्रश्न नंबर एक से। मिताक्षरा पुस्तक के लेखक कौन है? मिताक्षरा पुस्तक काफ़ी इम्पोर्टेंट स्थान रखती है भारतीय इतिहास में, ठीक है। इसके पुस्तक का के लेखक हैं विज्ञानेश्वर, ठीक है। और इन्होंने अपनी पुस्तक में वर्णन किया है कि पुत्र के जन्म लेते ही उसके पिता की संपत्ति में उसका अधिकार हो जाता है। ये प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि किस किस पुस्तक में उल्लेख किया गया है पुत्र के जन्म लेते ही उसके पिता की संपत्ति में उसका अधिकार हो जाता है, तो उसका सही आंसर होगा मिताक्षरा। और विज्ञानेश्वर जो थे वो किस राजा के दरबार के मंत्री थे? तो यहाँ मेंशन किया गया है कल्याणी के चालुक्य शासक विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार के मंत्री थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बौद्ध साहित्य से। बौद्ध साहित्य में सब, सबसे पहले मेंशन होते हैं त्रिपीतक, ठीक है। तो त्रिपीतक कौन कौन से हैं ये सभी को पता है। तो यहाँ बताया गया है विनय पीतक, सुत पीतक और अभिधम्म पीतक। तो विनय पीतक जो है उसमें क्या चीज़ें आती हैं? संघ संबंधी नियम, ठीक है। तो नियम और विनय जो है वो थोड़े सेम सेम शब्द हैं, तो इसको इस तरीके से याद किया जा सकता है, विनय नियम, ठीक है। तो संघ संबंधी नियम इसमें बताए गए हैं और इसके संकलन करता है यहाँ उपाली, ठीक है। ये यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ है। सुत पीतक धार्मिक सिद्धांत और उपदेश, सुत पीतक में धार्मिक सिद्धांत और उपदेश आते हैं महात्मा बुद्ध के, और इसके संकलन करता है Anand. This is very important. Anand जो है महात्मा बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य थे, ठीक है। और अभिधम्म पीतक है, इसमें दार्शनिक सिद्धांत संकलित किए गए हैं और इसके संकलन करता है मुगली पुत्र तिस्य। कई तिस्य पढ़ते हैं, कई तिष्य पढ़ते हैं, ठीक है, but this is same thing. और अभिधम्म पीतक इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इसमें तीन पीतकों में से सिर्फ अभिधम्म पीतक में संस्कृत भाषा का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिस इज फैक्ट. सुत पीतक सबसे बड़ा पीतक है, तीन पीतकों में से सबसे बड़ा पीतक है सुत पीतक, और इसके पांच भाग हैं, दीर्घ निकाय, आगंतुक निकाय, संयुक्त निकाय, खुदक निकाय, मध्यम निकाय, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अब ये जो सुत पीतक है इसके पांच पार्ट हैं, तो इसमें से जो पांच पार्ट में से किस किस निकाय में क्या क्या चीज़ मेंशन की गई है, ठीक है, मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें उठाई हैं। तो किस निकाय में महात्मा बुद्ध ने अपने प्रिय शिष्य आनंद से कहा है कि मेरे मृत्यु के पश्चात मेरे अवशेषों पर उसी प्रकार का स्तूप, उसी प्रकार स्तूप बनाए जाएं जिस प्रकार चक्रवर्ती राजाओं के अवशेषों पर बनते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि जब महात्मा बुद्ध ने अस्सी वर्ष की उम्र में जब महापरिनिर्वाण या उनकी आप मृत्यु बोल सकते हैं, उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, महापरिनिर्वाण मोक्ष की प्राप्ति कर ली थी उन्होंने, अपने शरीर को त्याग दिया था। तो उनके शरीरों को, शरीर को बाद में उनके अनुयायियों ने आठ पार्ट में डिवाइड किया था और आठ पार्ट में डिवाइड करने के बाद उनके अवशेषों पर आठ स्तूप बनाए गए थे। तो उनकी जो इच्छा थी, उन्होंने मृत्यु से पहले ही अपनी इच्छा प्रकट की थी आनंद के साथ, मेरी मृत्यु के पश्चात मेरे अवशेषों पर उसी प्रकार से स्तूप बनाए जाएं जिस प्रकार चक्रवर्ती राजाओं के अवशेषों पर बनते हैं। और ये जो क्वेश्चन है ये कथन आते हैं हिस्ट्री में, जिसने हिस्ट्री के एग्ज़ाम दिए होंगे, हिस्ट्री से रिलेटेड पीजीटी टीजीटी, ठीक है, आगे नेट सेट जेआरएफ। तो आपको पता है कि जो कथन वाले क्वेश्चन होते हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, उनकी कितनी वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ स्टेटमेंट दी गई है महात्मा बुद्ध की, तो किस निकाय में इसका मेंशन किया गया है? दीर्घ निकाय में। नेक्स्ट है, दिस इज आल्सो स्टेटमेंट, किस निकाय में उल्लेख किया गया है कि प्रसेनजीत या प्रसन्नजीत का कथन है बुद्ध कौशल के हैं और मैं भी, बुद्ध अस्सी वर्ष के हैं और मैं भी। तो यहाँ उस टाइम का वर्णन है जब महात्मा बुद्ध अस्सी वर्ष के हो चुके थे, अपने महापरिनिर्वाण के नज़दीक थे। और यहाँ प्रसेनजीत जो है वो अपना कंपैरिजन बुद्ध के साथ कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका, इस कथन का उल्लेख कहाँ मिलता है हमें? मध्यम निकाय में। दैट्स वाई सुत्त पिटक के जो पांच पार्ट हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट आता है किस निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, ठीक है। यहाँ इसका आंसर है आगंतुक निकाय, ठीक है। ये क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि किस बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, तो इसका सही उत्तर आएगा आगंतुक निकाय। नेक्स्ट है, नेक्स्ट दिस इज फैक्ट, जो खुद्दक निकाय है उसमें जो जातक कथाएं हैं उनका संकलन है और महात्मा बुद्ध के जो पूर्वज हैं उनकी 550 से भी अधिक कथाएं इस खुद्दक निकाय में हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बौद्ध धर्म में सन्यासी स्त्रियों की रचनाओं का संकलन किस ग्रंथ में किया गया है? तो इसका सही उत्तर है थेरी गाथा, ठीक है। थेरी गाथा जो है, जो स्त्री अनुयायी थी बौद्ध धर्म की, उनके द्वारा रचना की गई है। इसमें कई कहानियाँ हैं इसमें थेरी गाथा में। यहाँ मैं आपको एक चीज़ मेंशन करना चाहूँगी, महात्मा बुद्ध जो है शुरुआत में जब ये स्त्रियों का प्रवेश नहीं हुआ था संघ में, तो महात्मा बुद्ध जो है काफ़ी खिलाफ थे, विरुद्ध थे कि स्त्रियों को जो है वो संघ में प्रवेश नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो उनके जो प्रिय शिष्य थे, ठीक है, आनंद, ठीक है, तो उन्होंने उनको मनाया, ठीक है। तो उन्होंने उनके कहने पर उन्होंने स्त्रियों को प्रवेश, संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी। तो उसके बाद जो स्त्रियां थीं उन्होंने काफ़ी अच्छी छाप छोड़ी बौद्ध धर्म में, ठीक है, संघ पर, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध ने किसके कहने पर वैशाली में स्त्रियों को बौद्ध धर्म में प्रवेश की अनुमति दी थी? यहाँ क्वेश्चन आ गया। वो अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर, मैं यहाँ आनंद के बारे में थोड़ा बताना चाहूँगी, वो उनके चचेरे भाई भी थे जो उनके शिष्य भी बने आगे जाकर, और वो काफ़ी विश्वसनीय शिष्य थे उनके, ठीक है। और उनके कहने पर उन्होंने वैशाली में, यहाँ मैं आपको प्लेस मेंशन कर रही हूँ, वैशाली में उन्होंने स्त्रियों को बौद्ध संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी, ठीक है। क्वेश्चन में प्लेस भी पूछा जाता है कई बारी। तो नेक्स्ट है, संस्कृत में बौद्ध ग्रंथ वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन की कृतियाँ हैं, ठीक है। जो मेन रूप से संस्कृत में ग्रंथ लिखे गए हैं वो वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन की कृतियाँ हैं। तो कौन कौन कृतियाँ हैं? ललित विस्तार, सौरानंद या सौरानंद भी बोला जा सकता है, बुद्ध चरित, वज्र सूची और सारिपुत्र प्रकरण, ठीक है। तो जब आपको आगे वाले वीडियो में मैं जब पुस्तकों की सूची बताऊंगी तो उनका कंटेंट भी बताऊंगी, तो उसमें ललित, ललित विस्तार, सौरानंद, बुद्ध चरित, वज्र सूची आदि भी इसमें मेंशन किए जाएंगे। तो यहाँ ललित विस्तार है, ललित विस्तार के लेखक हैं हरिभद्र, ठीक है। थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन मैं आपको यहाँ दे देती हूँ। ललित विस्तार के लेखक हैं हरिभद्र, ठीक है। तो आ, आपने एक पुस्तक का नाम सुना होगा द लाइट ऑफ एशिया, ठीक है, रिटन बाय एडविन अर्नोल्ड, ठीक है। तो उन्होंने जो पुस्तक लिखी है वो ललित विस्तार पर ही आधारित है। That is very important fact about this book, Lalit Vistar, ठीक है। सौरानंद जो है, सौरानंद भी काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पुस्तक है। सौरानंद जो जो थे महात्मा बुद्ध के वो चचेरे भाई थे, ठीक है, वो भी एक उनके भाइयों में से एक थे। तो ये पुस्तक उनके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। और जो सौरानंद है उसमें उन्होंने ये रिटर्न बाय अश्वघोष, और ये महात्मा बुद्ध के सौतेले भाई नंद और उनकी पत्नी सुंदरी का वर्णन किया गया है। नंद भी बोला जाता है उन्हें, सौरानंद भी बोला जाता है, ठीक है। तो पति पत्नी का वर्णन किया गया है इस पुस्तक में। और बुद्ध चरित है, बुद्ध चरित भी अश्वघोष ने लिखा है। तो ये एक महात्मा बुद्ध की आप बोल सकते हैं जीवन चरित भी है इसमें, ठीक है। जीवन का काफ़ी विस्तृत वर्णन किया गया है इस पुस्तक में। और वज्रसूची, वज्रसूची जो है वो अश्वघोष का एक आलोचनात्मक ग्रंथ है। आलोचना की गई है उन्होंने जाति प्रथा की इस वज्रसूची में। तो एक क्वेश्चन एक बनता है कि अश्वघोष के किस ग्रंथ में उन्होंने अपनी मतलब जाति का आलोचनात्मक विवरण दिया है, तो उसका उत्तर आएगा इसमें वज्रसूची, ठीक है। और सारिपुत्र प्रकरण में सारिपुत्र और मोदगल्यान का के धर्म परिवर्तन की कहानी है इसमें, ठीक है। तो ये प्रमुख पुस्तकें हैं, तो मैं इसका आपको वर्णन देना ज़रूरी समझती थी। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश या बौद्ध धर्म की बाइबल कहा जाता है? नॉर्मली कई क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि बौद्ध धर्म की गीता किसे बोला जाता है, बौद्ध धर्म का बाइबल किसे बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पूछा गया है कि बौद्ध धर्म की बाइबल किसे कहा जाता है, तो यहाँ आएगा विभाषा शास्त्र, लेखक हैं इसके वसुमित्र। वसुमित्र भी काफ़ी महत्वपूर्ण लेखक हैं बौद्ध साहित्य के। तो वसुमित्र जो थे वो कुषाण शासक कनिष्क के दरबार के राजकवि थे और उन्होंने जो चौथी बौद्ध संगीति थी कुंडलवन कश्मीर में जो हुई थी उसकी अध्यक्षता की थी और उसके उप अध्यक्ष थे अश्वघोष। तो दैट्स वाई वसुमित्र काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थान रखते हैं बौद्ध साहित्य में। और पीतक के संकलन में भी उनका काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है। जो पीतक थे कुंडलवन कश्मीर में जो बौद्ध चौथी बौद्ध संगीति हुई थी हुई थी उसमें संपूर्ण रूप से तीनों पीतकों का संकलन हुआ था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मिलिंद पन्हो के लेखक कौन है, ठीक है। मिलिंद पन्हो महाकाव्य है, नागसेन द्वारा लिखा गया। तो नागसेन ने इसमें इंडो ग्रीक शासक मिनांडर, जिसको मिलिंद भी बोला जाता है हिंदी में, और उन्होंने अपने, यानी यहाँ नागसेन होगा, बौद्ध भिक्षु नागसेन के वार्तालाप को संकलित किया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आर्य मंजूश्री मूलकल्प, ठीक है। इसके लेखक अज्ञात हैं, नौवीं शताब्दी का ये ग्रंथ है और राहुल सांकृत्यायन इसे तिब्बत से भारत लाए थे। मीन्स ये यहाँ नहीं लिखा गया, ये तिब्बत में लिखा गया है और के पी जायसवाल ने इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। अब आता है दिव्यवदान, इसके लेखक भी अज्ञात हैं। तो दिव्यवदान जो है इसमें जो कुछ बौद्ध धर्म से रिलेटेड कुछ फैक्ट हैं, ठीक है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें अन्य ग्रंथों में नहीं मिलती हैं, मैंने उन्हें पॉइंट वाइज आपको शो किया है, ठीक है। इसमें उल्लेख किया गया है कि बिंदुसार की सभा में आजीवक संप्रदाय का सन्यासी रहता था, ठीक है। जैसे मैं नेट सेट के एग्ज़ाम देती हूँ तो कई बार क्वेश्चन आता है कि किस ग्रंथ में उल्लेख किया गया है कि बिंदुसार की सभा में आजीवक संप्रदाय का सन्यासी रहता था, ठीक है। तो इसका उत्तर आएगा दिव्यवदान में। दिव्यवदान में ही मेंशन किया गया है कि महात्मा बुद्ध की मूर्ति का निर्माण सर्वप्रथम मथुरा में हुआ था, ठीक है। आपने महात्मा बुद्ध की कई मूर्तियों को देखा होगा, कई ध्यान मुद्रा में हैं, कई लेटी हुई मुद्रा में हैं, कई खड़ी मुद्रा में हैं, ठीक है। तो ये जो उनकी मूर्तियाँ बनाने का रिवाज शुरू हुआ, आप बोल सकते हैं बौद्ध धर्म में, ठीक है, जब बौद्ध धर्म दो पार्ट में डिवाइड हुआ, हीनयान महायान में, ठीक है, तो सबसे पहले मथुरा में यह शुरू हुआ। और इसमें भी यह भी मेंशन है कि अशोक को बौद्ध धर्म ग्रहण करने से पहले चंड अशोक के रूप में चित्रित किया गया है, ठीक है, और उसके द्वारा 500 अमात्यों के मौत के घाट उतारने का वर्णन किया गया है। चंड अशोक का मतलब है यहाँ उसका काफ़ी उग्र रूप, ठीक है। आमतौर पर बौद्ध धर्म ग्रहण करने के पश्चात अशोक की काफ़ी ज़्यादा शांति प्रिय इमेज जो है वो लोगों के सामने आती है, पर बौद्ध धर्म ग्रहण करने से पहले वो क्या थे, एक पूर्ण रूप से ब्राह्मण थे, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा उग्र रूप था, तो उन्हें इस रूप में मेंशन किया गया है सबसे पहले दिव्यवदान में, चंड अशोक के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट है अशोक द्वारा उपगुप्त के साथ लुम्बिनी, कपिलवस्तु, गया, सारनाथ, कुशीनारा, कुशीनगर यात्राओं को उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो यहाँ कई ग्रंथों में जो कई चीज़ें हैं वो अलग अलग प्रकार की बताई गई हैं। जैसे अशोक ने किस, अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा किसने दी, तो यहाँ मेंशन किया गया इस पुस्तक में उपगुप्त ने, ठीक है, और कई ग्रंथों में निग्रोध द्वारा बोला गया है, ठीक है। तो दिव्यवदान में मेंशन किया गया कि उपगुप्त ने इन्हें धार्मिक शिक्षा दी बौद्ध धर्म की, और उन्हीं के साथ उन्होंने लुम्बिनी, कपिलवस्तु, गया, सारनाथ और कुशीनगर की यात्राएं की, और ये सारे स्थान जो हैं वो महात्मा बुद्ध से रिलेटेड हैं, ठीक है। कपिलवस्तु जो है इनका, ये भी एक धार्मिक स्थान है, महात्मा बुद्ध से जुड़ा हुआ है। लुम्बिनी आपको पता है जन्म स्थान है। गया, ठीक है, गया में जो बोध बोधि वृक्ष है जिसके नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। सारनाथ, ठीक है, आपको पता है पहला प्रवचन दिया था उन्होंने, ठीक है। कुशीनगर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ जो है उपगुप्त के उपगुप्त के साथ उन्होंने यात्राएं की, तो इसका भी वर्णन है दिव्यवदान में, ठीक है। और यहाँ जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लगी दिव्यवदान की, ठीक है, जो आमतौर पर हम अपने जनरल जीके के क्वेश्चन में बुक्स में पढ़ते हैं कि पुष्यमित्र शुंग, ठीक है, मौर्य वंश जो ख़त्म हुआ जब, ठीक है, उसके बाद शुंग वंश स्टार्ट होता है, ठीक है। पर यहाँ पुष्यमित्र शुंग को मौर्य बताया गया है, ठीक है, लास्ट मौर्य शासक। तो ये दिव्यवदान में बताया गया। आपको क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाएगा कि किस पुस्तक में पुष्यमित्र शुंग को मौर्य बताया गया है, मौर्य वंशीय बताया गया है, तो ये आएगा दिव्यवदान में। So this is very important question. And next है अशोक द्वारा अपने पौत्र संप्रति को उत्तराधिकारी बनाना, ठीक है। उसके पुत्र थे, आगे पौत्र भी हुए, पर यहाँ बताया गया है कि अशोक ने अपने पौत्र संप्रति को उत्तराधिकारी बताया था, बना बनाया था अपने जीवित रहते। और यहाँ एक और चीज़ बताई गई है, संप्रति द्वारा अशोक के बौद्ध विहार कुकुटा राम को भारी धनराशि दिए जाने का विरोध करना, ठीक है। कई बुक्स में यहाँ बोला जाता है कि जब अशोक ने महात्मा बुद्ध की जो बौद्ध धर्म को अडॉप्ट किया था आफ्टर कलिंग युद्ध, ठीक है, तो उन्होंने युद्ध करने की नीति का त्याग कर दिया था, जिससे काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ। प्राचीन काल में टैक्सेस पे डिपेंड करती थी सारी राजव्यवस्था, ठीक है, तो बुद्ध युद्ध ना करने की जो उन्होंने नीति का अनुसरण किया, जिसके कारण कई जो प्रांत थे उनके हाथों से निकल गए, काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ, ऐसे माना जाता है, ठीक है। तो उनकी उन्हें बाद में अपने वृद्धावस्था के टाइम काफ़ी ज़्यादा धन की किल्लत रहनी होनी शुरू हो गई उनको, ठीक है। तो जब उन्होंने बौद्ध विहार कुक्कुटाराम को भारी धनराशि देने का अपना एक निर्णय लिया, तो उनके जो उन्होंने मेंशन किया गया था जिसको अपना उत्तराधिकारी बनाया था संप्रति, तो उन्होंने उसका विरोध किया था कि नहीं, हमारा जो राजकोष है वो लगभग खाली हो चुका है, तो आप ये जो दान है वो नहीं देंगे। तो इसका मेंशन भी कहाँ किया गया है, दिव्यवदान में। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की गीता किसे कहा जाता है, ठीक है। मैंने आपको ऊपर बताया था बौद्ध धर्म की बाइबल, ठीक है, विभाषा शास्त्र को, और यहाँ बोला गया है धर्म धम्मपद को, ठीक है। धम्मपद जो है इसमें किस चीज़ का संकलन है, बौद्ध धर्म के सभी सिद्धांतों का वर्णन है, ठीक है। तो हमारा आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। Thank you and have a nice day.